हाई दिस इस कुनाल कपूर and this is my kitchen, the K-Kitchen और आज मेरी इस kitchen के अंदर मैं बनाने वाला हूँ chicken biryani so chicken biryani बनाने के लिए सबसे पहले आपको chicken को marinate करना है हमारे पास है ये chicken being cut into smaller pieces मैंने छोटी pieces में इसलिए काटा है ताके इसे पकने में आसानी हो आप चाहें तो साबूद चिकन भी इस्तमाल कर सकते हैं इसके अंदर सबसे पहले मैं डालूँगा नमाक इसमें जाएगा शाही जीरा और इसके अंदर इलाइची, दालचीनी, इसमें डालेंगे हल्दी, रचिली पावडर, थोड़ा सा जावित्तिरी पावडर अब इसके अंदर थोड़ा सा कालिक पेस्ट, थोड़ा सा जिंजर पेस्ट, कपल अब ग्रीन चिली, जुस्ट ब्रेक दम अद आग दम, अब इसके अंदर हमें डालना है ब्राउन नियन, इसमें जाएगा खूब सारा मिंट लीज, मिंट is very very important in a biryani, अब इसमें जाएगा बीट किया हुआ दही, अगें a good quantity of yoghurt, और इसे हम अच्छे से मिला लेंगे, इसमें अब हम डालेंगे, oil, there it goes, और यही जो marination है, ऐसा नहीं है कि इसको marinate करके एक दिन रखना है, overnight रखना है, कुछ घंटे रखना है, just marinate it and use it, oil डालने के बाद एक बार फिर हम इसे अच्छे से मिला लेंगे, lovely, now, हमें चावल को बहुत ही कम समय के लिए पकाना है, यह कह लिए जे, चावल को हमें उबलते वे पानी में डालना है, 20 तक गिंती करनी है और उसे निकाल लेना है, पानी उबल रहा है, इसके अंदर हम डालेंगे नमक, और नमक थोड़ा ने, जादा ने, काफी जादा, यह इसके अंदर थोड़ी इलाइची, और एक हरी अब इस पानी के अंदर हमने इतना जादा सॉल्ट क्यों डाला है, वो इसलिए क्योंकि जब चावल को हम इसमें बलांच करेंगे और उसके बाद पानी भेंग देंगे, तो maximum सॉल्ट निकल जाएगा, काफी थोड़ा सॉल्ट चावल सोक करेगा, यह है हमारे पास चावल, जिसे हमने आदे घंटे के लिए पानी में सोक करके रखा है, इसे अब हम इसमें डाल देंगे, एक लाइट स्टर, 20 तक गिंती, लिटरली 22-25 सेकंद्स, और एक पहली लेर जो सबसे नीचे जाएगी इस हांडी के, वो हम निकाल लेंगे, छनी का इस्तिमाल करें, इस मुच मूँ एजियर, अब इसके अंदर हम चिकन को डालेंगे, रो चिकन जिसे हमने मैरिनेट करके रखा हुआ था, चावलों के उपर लेर कर दूँगा, ना, टरन ओफ दे गैस है, और यह जो चावल है, इसे हम छान लेंगे, चावल अभी भी काफी कच्चा है, अब यह चावल हम इसके उपर डालेंगे, ऐसे, अब इसके अंदर यह जो चावलों का पानी है, इसे हम आराम से पहला कर डाल देंगे, बाउट टू लेडल, अब हमार पास यह आठा है, जिसे हम अच्छे से रोल कर लेंगे, और यह जो है, यह इसकी एजिस पर हम लगाएंगे, उपर से थोड़ा सा ब्राउंड अनियन, थोड़े से मिंट लीव्ज, अब हम इसके अंदर डालेंगे साफरन, जो मिनित दूद में खोल कर रखा है, हलका सा पानी का हाथ, इस आठे के उपर हम लगाएंगे, ताकि लिट जो है, वो आसानी से चिपक जाए, यह है, और इसे हम यूँ ब्रेस कर देंगे, जिससे के यह सील हो जाए, इस तरीके की बिर्यानी को कहते है, चिकन दम बिर्यानी, और इसे कच्चे चिकन की बिर्यानी भी इसलिए बोलते हैं, क्योंकि इसके अंदर चिकन और राइस तोनों कच्चे हैं, फिलहाल इसे लगे बिर्यानी तयार हो जाएगी तैयार हो जाएगी बिर्यानी हमारी तैयार है दम इसको लग चुका है नाउस ताइम तो ओपन इट तो एक चाकू की मदद से चस्ट पुट दाट इन ट्विस्ट बिर्यानी की खुश्बू और साथ में अर्धन वेर में बनाया है तो अर्धन पॉट का अपना एक अलग अर्धी फ्लेवर होता है ओसम इससे पहले के भी डिग इंट बिर्यानी स्टार इटिंग इसका जो यह आ एंड वांस अगेन यह आठा एडिबल नहीं है प्लीज डोंट इट अट आट अल ना बिर्यानी को काटना एक कला है जब कहते है काटना मतलब उसको स्क्रेप करके उसको खोलना और उसको पोर्शन करना तो यह जो लेडल है यह बिल्कुल फ्लैक लेडल है यह आप साइड स डालें गे स्क्रेप करेंगे जंटली लिफ्ट करेंगे और बिंग आप अट रूक अट रूक अलग अलग बिल्कुल भी मैशनी होआ और कच्छा बिल्कुल नहीं नहीं ना वं दिस साइड अगें यह मसालेदार चिकन इस बिर्यानी को हम गानिश करेंगे थोड़े मिंटली सॉब ध्राउन अटियन के साथ चिकन दम बिर्यानी तन